डैमाई दियान में स्वागते आप सभी का स्वाइब क्यों आज हम बात करनेगे हैं आपकी सांसो के बारें के आपने अपनी सांसो पर कभी ध्यान दिया है हम जब भी कुछ भी। खाते-पीते हैं तो ध्यान से देखते हैं क्या यह चीज जो हम खा रहे हैं वो सही है, हाईजीनिक है, साफ सुतरे तरीके से बनी हुई है, इन चीज़ों पर हम ध्यान देते हैं, क्योंकि वो हमारे सेहत के लिए, हमारे शरीर के लिए, है न, दिमाग भी ये सब चलता है, कि ये चीज़ें हमारे सेहत के लिए कितनी ज़्यादा फाइदे मन है कितनी ज़्यादा बेनिफीशियल है तो इन चीजों का मखास ध्यान देते हैं कि जो भी हम खा रहे हैं क्या यह सही है तो आपका जो सुपर फूड है आपके बोड़ी का फूड वह आपकी Speaking of nies अबकी ब्रीदिंग करने के जृत होती है तरुंकि वह बार दिफॉल्ट ने आप चलती रहती है कभी यह भी निए थे खा कभी कि के हम कैसे शांस लेएं जोड़ रहे हैं अगर आप अपने breathing pattern को सुधार लेते हैं अपने breathing pattern में अगर आप change ले आते हैं अपनी सांसों पर ध्यान देना शुरू करते हैं तो आप physical, mental और emotional level पर काफी improve कर जाते हैं जब आप physical, mental और emotional level पर improve कर जाते हैं तो किसी भी तरह का mental, emotional और physical जो disease होती हैं वो आप तक नहीं आती और आपका जो शरीर होता है बिल्कुल fit हो जाता है और जो आपके शरीर में एक ताकत आती है mentally, emotionally, physically हर चीज़ को एक सहन करने के आप में शक्ति आ जाती है किसी भी चीज़ का फर्क आप पर नहीं पड़ता तो जब आप deep breathing करते हैं तो आपकी poor body high oxygen लेती है और oxygen जब आपके अंदर जाती है तो carbon dioxide release होती है जिसमें 1000 तरह की toxins होते हैं जो आपकी body से निकलते हैं और यार ये तो हमेशे अपनी सांसों पर ध्यान दे जब भी आप सांस लेते हैं बहुत गहरी सांसे भरें और गहरी सांसे भरने के बाद उन सांसों को आप तीन से चार सेकंड होल्ड कीजिए उन सांसों को अंदर रोकें और रोकने के बाद दीरे दीरे उन सांसों को छोड़ें यह काम आप दिन में 15 मिनट 2400 गंटे में से सर्फ और सरफ 15 मिनट आप कर सकते हैं जब आपने पंदरा मिनिट का अगर ये लाइफ में अपने रूल बना लिया ना दीब ब्रीधिंग एक्सरसाइज का तो आप कभी भी बिमार नहीं हो सकते हैं किसी भी तरह की कोई दिकत परेशानी आपको नहीं आने वाली है यह इतनी ज़्यादा पावरफूल है मैं अपना खुद के एक्सपीरियंस बता रही हूं आपको जबसे मैंने इसको अपनी लाइफ में इंप्लिमेंट करना शुरू करा इमोशनली फिजिकली और मेंटली साथ ही मैं चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फूर वच्चिंग हावाबू